हाय दोस्तों, sononline आप सबका स्वागत करता है अपने यूट्यूब चैनल पर। आज हम बात करने वाले हैं Bhabha Atomic Research Centre, जो इन्होंने दो कैटेगरीज में वैकेंसी निकाली हुई है। इन्होंने पंद्रह बारह पंद्रह दिसंबर 2020 को एक वैकेंसी निकाली हुई है और जिसकी लास्ट डेट है इक्कीस इकतीस जनवरी इकतीस जनवरी 2021। दो कैटेगरीज में इन्होंने वैकेंसियाँ निकाली हुई हैं। फर्स्ट कैटेगरी है जो ग्रुप बी के लिए होगी, जिसमें आपका क्वालिफिकेशन होना चाहिए डिप्लोमा। एक वैकेंसी आपकी, चार वैकेंसी केमिस्ट्री के लिए है जो जिसमें आपकी क्वालिफिकेशन होगी बीएससी सिक्सटी परसेंट मार्क के साथ फिजिक्स और मैथमेटिक्स, मैथ होना अनिवार्य होगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होना अनिवार्य होगा, जिसमें प्रिंसिपल आपका जो है प्रिंसिपल बीएससी आपका केमिस्ट्री से होना अनिवार्य होगा, जिसमें सिक्सटी परसेंट इन्होंने मिनिमम परसेंटेज रखा हुआ है। और फर्स्ट कैटेगरी में डिप्लोमा वालों के लिए मैकेनिकल की, मैकेनिकल के तेरह पोस्ट है, इलेक्ट्रिकल के लिए छः पोस्ट है, केमिकल के लिए सात पोस्ट है, सिविल के लिए तेरह पोस्ट है, इलेक्ट्रॉनिक के लिए तीन पोस्ट है, इंस्ट्रूमेंटेशन के लिए चार पोस्ट है और केमिस्ट्री के लिए आपका जो बीएससी के लिए होगा चार पोस्ट है। अब हम बात कर लेते हैं सेकंड कैटेगरी के विषय में, जो इन्होंने ग्रुप सी के लिए निकाली हुई है दूसरी पोस्ट। इसमें प्लांट ऑपरेटर के लिए निकाला हुआ है पंद्रह पोस्ट, जिसमें आपका ट्वेल्थ अनिवार्य होगा, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वालों ही भर सकते हैं इसमें। जिनका फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है वो प्लांट ऑपरेटर में भी भर सकते हैं। और एक वैकेंसी है नीचे two point twelve laboratory, laboratory assistant, laboratory assistant में भी इन्होंने ट्वेल्थ के लिए ही रखा हुआ है फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ, जो सिक्सटी परसेंट क्वालिफिकेशन के साथ होगा। इसी में इन्होंने आईटीआई वालों के लिए भी रखा हुआ, जो दसवीं प्लस आईटीआई हैं या कि अप्रेंटिसशिप हैं कहीं से भी, कहीं नेशनल सर्टिफिकेट उनको मिला हुआ है अप्रेंटिसशिप का, तो वह भी इस वैकेंसी में भर सकते हैं, जिसमें इन्होंने AC mechanic, fitter, welder, electrician, electronic, electronic Electronic mechanic, machinist, instrument machine, welder और मशीन डीजल, मशीनिस्ट जेनरल। तो इन्होंने इसमें रखा हुआ है, अगर आपका कहीं से भी दसवां और उसके साथ साथ दसवीं के साथ साथ आईटीआई पास आउट होने चाहिए और या तो आपका अप्रेंटिसशिप ट्रेनिंग का कहीं से आपको डिप्लोमा मिला होना। ये आपको वैकेंसी की डिटेल हो गई। ये आपको वैकेंसी की डिटेल दिया हमने, जिसमें सबसे ज़्यादा फिटर की वैकेंसीज हैं, ग्यारह इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक की हैं। अब हम बात कर लेते हैं एज रिलैक्सेशन की। एज रिलैक्सेशन है फर्स्ट और सेकंड कैटेगरीज में मिनिमम अठारह साल दोनों में है और मैक्सिमम फर्स्ट कैटेगरीज में चौबीस साल है और सेकंड कैटेगरीज में आपका बाईस साल है। इंडिया गवर्नमेंट के रूल के हिसाब से जो इनका रूल है, जो रिजर्वेशन जो एस सी एस टी और ओ बी सी के कैंडिडेट हैं उनके लिए एस सी एस टी के लिए पाँच साल और ओ बी सी के लिए तीन साल का एज रिलैक्सेशन दिया गया है। आगे हम बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। इन्होंने फिजिकल स्टैंडर्ड में आपको मांगा हुआ है मिनिमम हाइट आपकी 160 सेंटीमीटर होनी चाहिए और मिनिमम वेट आपका 45.5 किलोग्राम होना चाहिए और आप मेडिकली फिट होने चाहिए इस वैकेंसीज़ में। इसके बाद हम आपसे बात कर लेते हैं, इन्होंने पेमेंट स्लिप दिया हुआ है। फर्स्ट ईयर इनका होगा फर्स्ट कैटेगरी के लिए सोलह हज़ार रुपये और सेकंड कैटेगरी के लिए दस हज़ार पाँच सौ रुपये होगा। फर्स्ट ईयर के लिए कैटेगरी फर्स्ट में सोलह हज़ार, कैटेगरी सेकंड में दस हज़ार पाँच सौ रुपया है। सेकेंड ईयर आपका होगा अठारह हज़ार और कैटेगरी सेकंड में होगा बारह हज़ार पाँच सौ। आगे इन्होंने दिया आगे इन्होंने दिया है फर्स्ट कैटेगरी के लिए रिटन एग्ज़ाम होगा एक घंटे के लिए, एक घंटे में, जिसमें चालीस आपके ऑब्जेक्टिव मल्टीपल क्वेश्चन पूछे जाएंगे डिप्लोमा और बीएससी लेवल के लिए। ये सिर्फ डिप्लोमा और बीएससी लेवल के लिए होगा, जिसमें आपको तीन मार्क करेक्ट क्वेश्चन के लिए, सही क्वेश्चन आपने किया है तो उसके लिए तीन मार्क मिलेंगे और एक नंबर आपको काटा जाएगा जब आपका गलत होगा क्वेश्चन।
जो आपका सेकंड ग्रुप होगा stage one, stage two, stage three के लिए, तो इसमें दिया है प्राइमरी टेस्ट होगा आपका, जिसमें आपका मैथ का बीस क्वेश्चन, साइंस का बीस क्वेश्चन और जनरल अवेयरनेस का दस क्वेश्चन होगा। इसी प्रकार से स्टेज टू है, एडवांस टेस्ट होगा इसमें आपका। इसमें भी एक क्वेश्चन सही करने पे आपको तीन नंबर मिलेंगे और एक क्वेश्चन गलत करने पर तीस परसेंट आपके मार्क कट जाएंगे। अर्थात आप तीन क्वेश्चन, एक क्वेश्चन सही करते हो तो आपको तीन नंबर मिलता है और एक क्वेश्चन आप, तीन क्वेश्चन आप गलत करते हो तो आपका एक एक नंबर पर क्वेश्चन का कटेगा। जो कि आप एक नंबर करते हो तो आपको तीन नंबर मिलता है और तीन क्वेश्चन आपका गलत होता है तो उसमें आपका तीन नंबर कट जाएगा। अर्थात तीन क्वेश्चन आपने गलत किया, एक क्वेश्चन आपने सही किया तो बराबर करके आपका जीरो नंबर हो जाएगा। इन्होंने जो फॉर्म दिया हो वो online के लिए होगा, online भरा जाएगा। अब हम बात कर लेते हैं इनका online एप्लीकेशन फॉर्म कितने रुपए का पड़ेगा। कैटेगरी फर्स्ट के लिए, कैटेगरी फर्स्ट के लिए डेढ़ सौ रुपये का है, कैटेगरी सेकंड के लिए सौ रुपये का। कैटेगरी सेकंड के लिए सौ रुपये का, जिसमें ट्वेल्थ और आईटीआई वाले हैं उनके लिए सौ रुपये का फॉर्म है। और कैटेगरी फर्स्ट में जिसमें बीएससी और डिप्लोमा वाले हैं इनको डेढ़ सौ रुपये देना होगा एक।